एकादशी के व्रत में क्या खाना चाहिए और किन चीजों का सेवन एकादशी के व्रत में बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, आज मैं आपको बताने वाला हूं। हमारे पास बहुत सारी बहनों के, माताओं के प्रश्न आ रहे हैं कि शास्त्री जी, एकादशी व्रत को किस प्रकार से हम रखें जिससे विष्णु भगवान प्रसन्न हो और एकादशी व्रत रखने का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो, इसके ऊपर आप हमें बताइए। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आज जो जानकारी मैं आपके लिए लेकर प्रस्तुत हुआ हूं, यह जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मेरे प्यारे दर्शकों, आप सभी को Pandit nitin shastri की तरफ से राम राम। आप सभी हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और भगवान का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहे, ऐसी हमारी प्रार्थना है। तो चलिए विष्णु जी को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को शुरू करते हैं। ओम करारविंदेन पदारविंदं मुखारविंदे विनिवेशयन्तं वटस्य पात्रस्य वुटेशयानं बालं मुकुंदं मनसा स्मरामि। बोलिए विष्णु भगवान की जय। सभी को पता होगा कि एकादशी के व्रत में चावल बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। ना तो एकादशी के दिन चावल का दान करना चाहिए और ना ही एकादशी के व्रत में चावल खाना चाहिए। एकादशी का व्रत जो रखते हैं उन्हें वृक्ष से पत्ता भी नहीं तोड़ना चाहिए, जैसे चाकू हो गया, कैंची हो गई, इन सामान को भी हाथ नहीं लगाना चाहिए। एकादशी के व्रत में अगर आप चाहते हैं कि विष्णु भगवान आपसे पूर्ण रूप से प्रसन्न रहें तो एकादशी का व्रत निराहार ही रखना चाहिए। लेकिन अगर संभव नहीं है तो एकादशी के व्रत में भी आप एक समय भोजन कर सकते हैं। आप शकरकंद खा सकते हैं, कुट्टू का आटा उससे बना हुआ भोजन खा सकते हैं, आप दूध का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप फल में आम खा सकते हैं, अंगूर का सेवन आप कर सकते हैं। इन सब का सेवन आप एकादशी के व्रत में कर सकते हैं। एकादशी का व्रत जब आप रखते हैं तो उसके नियम एक दिन पहले यानी कि जो दशमी तिथि की शाम होती है उससे शुरू हो जाते हैं। दशमी तिथि की शाम को ही आप जो रात्रि का समय होता है उसमें भरपेट भोजन नहीं करना चाहिए, संभव हो सके तो कम भोजन ही करना चाहिए। एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के पश्चात शुद्ध वस्त्र धारण करने के बाद हाथ में जल फूल लेकर संकल्प करें कि विष्णु भगवान, मैं आपकी प्रसन्नता के लिए यह एकादशी का व्रत करता हूँ या करती हूँ। ऐसा बोलने के बाद जो हथेली का जल है वो भूमि पर छोड़ दें और यहीं से आपके एकादशी व्रत का प्रारंभ हो जाता है। बहुत सारी माताओं के कमेंट आते हैं कि जो एकादशी का व्रत खोला जाता है वो कब खोलना चाहिए। तो एकादशी का व्रत अगले दिन सुबह यानी कि द्वादशी तिथि में खोला जाता है, लेकिन द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले एकादशी का व्रत खोल लेना चाहिए। कई सारी बहनों के कमेंट आते हैं कि जब एकादशी का व्रत खोलते हैं तो सबसे पहले कैसा खाना चाहिए। तो एकादशी का व्रत खोलते समय सबसे पहले आपको मीठा ग्रहण करना चाहिए। बहुत सारी बहनें माताएं गलती करती हैं कि कमेंट आते हैं हमारे पास, हम वही बता रहे हैं कि शास्त्री जी हमने एकादशी का व्रत खोलते समय सबसे पहले नमक ग्रहण कर लिया, तो यह बिल्कुल ज़्यादा गलत है। अगर आप एकादशी का व्रत रखती हैं तो व्रत खोलते समय सबसे पहले आपको मीठा खाकर ही व्रत खोलना चाहिए, क्योंकि भगवान को सबसे ज़्यादा जो प्रिय होता है वह मीठा होता है और जो भक्त भगवान को मीठे का भोग लगाकर स्वयं भी मीठे से अपना व्रत खोलते हैं उनका व्रत कभी भी अधूरा नहीं रहता। एकादशी के व्रत के दिन चावल का दान करना भी अच्छा नहीं माना जाता। बहुत सारी माताओं के कमेंट आते हैं कि शास्त्री जी क्या चावल एकादशी के दिन खाते नहीं, क्या दान कर सकते हैं? तो दान भी नहीं करना चाहिए। एकादशी व्रत के दिन आप अमरूद का फल भी ग्रहण कर सकते हैं, आप चाय ले सकते हैं, लेकिन एक कोशिश करें कि जितना संभव हो सके एकादशी के व्रत में जितना समय तक आप निराहार रह सकते हैं, बिना भोजन के रह सकते हैं, जैसी आपकी कैपेसिटी है उतना आप प्रयत्न करें। जितना ज़्यादा भक्ति भाव से एकादशी का व्रत आप रखते हैं, विष्णु भगवान उतनी ही जल्द आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। एकादशी के व्रत में आप जरूरतमंद व्यक्ति को उसकी सहायता करते हैं तो ऐसा करने से भी विष्णु भगवान बेहद प्रसन्न होते हैं और आपकी इच्छित मनोकामना की पूर्ति करते हैं। एकादशी के व्रत में ज़्यादा इधर उधर नहीं घूमना चाहिए। भजन करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें और एकादशी के व्रत में जितना समय तक आप भजन में विलीन रहते हैं उतना ही ज़्यादा आपको जो है व्रत करने का पुण्य फल प्राप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगले एपिसोड में। जय माता की।